हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं पद परिचे जो आपके exam के लिए बहुत ज्यादा ही important है और बहुत ज्यादा confusing भी होता है कि कभी कभी कुछ चीजे समझ में नहीं आती है तो उसको आज एकदम clear तरीके से समझेंगे मजे से समझेंगे ठीक है तो सबसे पहले हम यह जानने की कोसिस करते हैं कि पद परिचे का मतलब क्या होता है परिचे का मतलब होता है introduction और पड़ का मतलब होता है कि वो सब्द जिसका वाक्य में प्रयोग हुआ हो या जिसकी कुछ व्याकरणिक या व्याकरण की दिश्टे से कुछ value हो तो वो हो गया पद तो पद का परिचय देना तो इसे को कह देते हैं पद परिचय ठीक है सिंपल सी बात है तो अब हम लोग बात करेंगे कि पद परिचय किस आधार पर होता है कैसे होता है तो पद परिचय के इंतरगत आपको पता होगा कि लिंग पूछा जाता है वचन पूछा जाता है कारक पूछा जाता है कि काल क्या होते हैं पूछा जाता है संग्या है कि क्या है सरोनाम है बिना किसी बकाई धीटि के? तो पहली अगर हम बात करते मैं उधार देता हूं कि पदपच्चे कैसे पूछता है एक्जाम में. तो यहां पर अगर आप देखिए जैसे मैंने उधार दिया है कि जैसे क्याँ है यहाँ पर की एक लड़की थी दीवानी सी एक लड़के पेवे मरती थी है ना चुप चुप के चिठिया लिखा करती थी तो उसमें वही वाली लड़की है यह तो समझें तो यह जो एक लड़की थी दीवाने सी अब इसमें अगर मालो अंडरलाइन कर दिया ठीक है अंडरलाइन कर दिया कहा कि लड़की इस पर अंडरलाइन कर दिया जाए फिर उसके बाद आप बताएंगे वचन कौन सा है तो आप बता देंगे इसमें की एक वचन है उसके बाद आप क्या बता देंगे काल कौन सा है तो यहाँ पर एक लड़की थी तो यहाँ पर भूत काल हो गया वो क्योंकि पास्ट की बात हो रहा है है ना पास्ट में जितनी च और चालते कैसे हैं अब ये हो गया इसका पूरा प्ध परिच्छय है ठीक है दीवानी में आएंगे तो दीवानी उसकी विषैस्टा है किया है एक विशय हैं इन सबको कैसे समझते हैं कैसे निकालते हैं इसके बारे में हम लोग आज बात करते हैं ठीक है एक उदारण और है उसको भी समझ लिजे जैसे इसमें मान लो इसके नीचे अंडरलाइन दे दिया कि प्रेम को प्रेम हो गया कितना गजब का सब्द है कि प्रेम को प्रेम हो गया तो प्रेम सब्द का दो मतलब हुआ तो यहां पर अगर इसके नीचे अंडरलाइन किया है तो यह क्या है व्यक्ति वाचक संगया और अगर यहां पर आगया कि प्रेम हो गया अगर इसका पत्पर्चे देना होगा ना तो आप यहां बताएंगे कि भाव आचक संगया इन सभी चीजों को समझते हैं बारी- को समझ में आ जाएगा तो बहुत अच्छी बात है फिर उसके बाद डीटेल में समझ लेते हैं ठीक है एक नॉर्मल वे में समझते हैं जो आप लोग को आप लोग की भास है उसमें मैं समझाने को सिस करता हूं ठीक है तो यहां पर एक कैरेक्टर लेता हूं जिसका नाम क्या ह एक लड़का है उसका नाम क्या है लल्लू ठीक है एक लड़का है उसका नाम क्या है लल्लू है अब ध्यान से सुनना यह कहानी एक मिनट के अंदर आपको पूरी संग्या आप पूरी की पूरी ठीक है उसका नाम क्या है लल्लू है लल्लू जाता है चवराहे पे और चवरा आएगा अपने दोस्त के पास, जिसका नाम क्या है? इसका एक दोस्त है, उसका नाम है कलू, क्या नाम है? कलू, अब ये अपने दोस्त कलू के पास जाता है, और कलू को बताता है कि भाई, आज मैंने एक ऐसी लड़की देखी, जो तुमने कभी ने देखी होगी, बहुँ टॉपिक शुरू होगा अब यहां पर पूछता है कि उस लड़की का नाम क्या है कौन पूछता है कलू पूछता ललू से तो कहता या नाम ही तो नहीं पता है नाम पता चल जाएगा तो उसके बाद हम सर चकल लेंगे कहीं न कहीं से तो जब तक नाम नहीं पता है तब तक क् पता है वे किस में आ गया जाती वाचक संग्या में चाहे वो लड़की हो लड़का हो है ना या जैसे कोई डॉग है कुता है या बिल्ली है यह सभी क्या है जाती वाचक संग्या में आ गये क्यों क्योंकि जब तक हमें किसी एक individual का नाम नहीं पता है, तो यह क्या है? जाती वाचक संग्या होगे, ठीक है? अब उसके बाद यह जो लकड़ी है, ठीक है? अब यह जो लकड़ी है, लकड़ी का मतलब लड़की, ठीक है? अब आप इसको edit करना चाहें, तो edit कर लें, तो इसको edit कर सकते हैं, चलो edit कर ही लेते हैं, मुझे, मैं यह देखना चाह रहा था कि आप लोग इस पर ध्यान दे पाते हैं कि नहीं दे पाते हैं, ठीक है? हाँ, तो यहाँ पर यह जान बूच के कही गलतियां होती हैं, खेर, तो लड़की हो गई, अब यह जाती वाचक संग्या हो गई, अब उसके बाद वो कहता है कि अच्छा, चलो नाम तो नहीं पता है, लेकिन कोई तो पहचान होगी, तो कहता है हाँ, एक पहचान है, वो सो उसे बड़ा सोने का जुमका, सोने का जुमका पहने थी, ठीक है, अच्छा भीया, तो लड़की ने सोने का जुमका पहना था, ठीक है, अब यह सोना सब्द क्या हो गया, तो सोना हमारा जो होता है, वे पदार्थ होता है, मैटेरियल होता है, तो इस दुनिया में जितने भ द्रव विवाचक के अंतरगत आजाएंगे के अंतरगत द्रव विवाचक जैसे सोना चान्दी थीक है स्टील इस अभी क्या हैं द्रव है ठीक है मेलफ एक है। या पूरे महले में या मार्केट में एरिया में मेरी कजन सिस्टर ही है जो सोने का जुमका पहिंती है बड़ा सा कहीं ये मेरी बहन की बात तो नहीं कर रहा है तो बताता है कहता है कि फोटो दिखाएगा उसकी कहीं तुम इसकी बात तो नहीं कर रहा है तो कहता है हाँ यही लड़की ते तुम्हें कैसे मिली, कहता है पागली मेरी बहन है, तब फिर उसके बाद फिर, तो कहता है अच्छा, तो कहता है कि अच्छा नाम बता दो, तो कहता है मेरी बहन जिसका नाम क्या है जुन्नी, क्या नाम है, जुन्नी नाम है, अब यह जुन् व्यक्ति वाचक संग्या हो जाएगा जैसे हिमाले किसी परवत जैसे नॉर्मल परवत है तो जाती वाचक लेकिन पता चल गया कौन सा परवत है हिमाले तो हिमाले क्या हो गया हमारा व्यक्ति वाचक संग्या जैसे नदी है तो नदी तो जाती वाचक लेकिन नदी का नाम हो जैसे गंगा यमुना तो ये सब क्या है ये सब व्यक्ति वाचक संग्या हो गई ठीक है किसी का भी अगर नाम हो गया तो हमारा क्या हो गया व्यक्ति वाचक संग्या हो गया उसके बाद अब ये इसका जो दोस्त होता है लल्लू इतना दुष्ट होता है कहता है यार भले तु पूरी हरियाली आ गई थी दिल में गार्डन गार्डन हो गया था तो क्या बोला उसने कि दिल में हरियाली छा गई ठीक है तो हरियाली तो हरियाली जो है वो क्या है हरियाली हमारा है भाववाचक संग्या ठीक है हरियाली क्या है एक भाववाचक संग्या यानि ऐसी चीजे ज ये सभी क्या हैं? ये सभी भाव वाचक संग्या के अंतरगत आते हैं तो clear हो गई सारी बातें की जाति वाचक किसको कहेंगे? दरवेवाचक, व्यकति वाचक, भाव वाचक, ठीक है? तो ये सारी चीजे आपको clear हो गई होंगी ठीक है, तो सारी चीज़े clear हो गए, पाचो भाग clear हो जाएंगे, अब समूह वाचक की बात करते हैं, तो समूह वाचक बनाना है, तो यहीं पर बता सकते हैं कि अच्छा ये बताओ, कि तुम्हारी बहन पढ़ती कितने में हैं, तो बताएगा कि कक्षा, कक्षा बारवी में है ठीक है, तो यह जो कक्षा हो गया, तो कक्षा क्या है, तो कक्षा जो है, वो है समूह वाचक संग्या, कक्षा, सेना, सभा, दल, ये सभी क्या हैं, समूह वाचक संग्या के अंतरगत आते हैं, इतने चीज़े clear हो गई न, आप लोगों को, तो संग्या थी है, संग्या clear हो ग वही बात है जैसे एक लड़का था तो लड़का हमारा हो गया जाती वाचक उसका नाम गोवर था तो गोवर हो गया व्यक्ति वाचक वह दूध बेशता था तो दूध हो गया हमारा क्या बोलते जाही साथ साथ दूध हो गया हमारा द्रवे वाचक वह मेला में रहता था तो म तो जाती वाचक के यहां पर उधारन लिखे हैं आप देख लिजी व्यक्ति वाचक के उधारन मैंने यहां पर दे रखे हैं देख लिजे तो के वल आपको सर्च करना है यह MSSSC Notes, ठीक है, आप हमारा MSSSC Notes कहीं भी सर्च करेंगे, तो आप हमें Insta, Facebook, Twitter, कहीं पे भी अगर पाना चाहते हैं, तो पा सकते हैं, ठीक है, तो यह हो गया, इसको आगे देख लिजे, यह सभी के उधारण आपने देख लिए होंगे, समझ लिए होंगे, कि दरविवाचक क क्या है, इतनी चीजें आपको clear हो गई होंगे, ठीक है, यह उधारण आपने देख लिए, चले एक बार इवीजन कर लेते हैं, तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, व्यक्ति वाचक संग्या, यानि किसी का प्रॉपर नाम, यानि किसी का भी एक individual जो नाम है, जैसे ग्रह म नाम पता चले जैसे प्रिथवी, ब्रिहस्पती, तो यह क्या हो गया, यह हमारा व्यक्ति वाचक, प्रिथवी क्या है, व्यक्ति वाचक संग्या, ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करते हैं, जैसे आता है जाती वाचक, जाती वाचक मतलब एक पूरे ऐसा कि एक जाती का जाती का बोध हो जिसमें, जाती का बोध होने का मतलब जैसे ग्रही हो गया, समुद्र हो गया, या महासागर हो गया, नदी हो गया, परवत हो गया, ठीक है, पठार हो गया, ये सभी क्या है, जाती वाचक हो गया, उसके बाद दरव विवाचक मतलब इस दुनिया में जितने भी material हैं जैसे सोना, चान्दी, पानी, ये सभी क्या हैं? दरव में वाचक हैं, समू वाचक जहां पर ग्रूप की बात हो, यहां पर कई धेर सारे लोग बैठते हों, जैसे कक्षा हो गया, सभा हो गई, दल हो गया, ठीक है, टीम हो कि ronख मैंद और उसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं जैसे कि बुढ़ा-पपर परच पन ये सभें भावाचक अपर रखांगा की हरियाली हो गया संगय क्लियर आफ वर मा अगे बात करेंगे किसकी सर्वनाम की सर्वनाम की हमारे छे बहते हैं किते होते हैं इसको याद करने की ट्रीक आप लोग याद रखेगा आप याद रखेगा क्या अनाप सनाप ठीक है जब अनाप सनाप बाते होती है तो यह क्या हो गया सर्वनाम हो जाता है इस प्रकार से अनाप सनाप बनता है ठीक है अब उसके बात अब इनको हम बारी बारी से देख के समझ लेते हैं कि मैं रिवीजन इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि देखे परिभास आएं आपकी किताब में मिल जाती हैं एक्जामपल्स आपके बुक में मिल जाते तो मेरा काम है समझाने का इसलिए मैं आपको समझा के यहां पर फूर्सत करने की कोसिस कर रहा हूं जिससे आपका जल्दी-ज ठीक है बेस्ट लोग तो मैं क्या हूं उत्तम हो बेस्ट हूं ठीक है तो यहां पर उसको हम लोग क्या कहते हैं उत्तम पुरुस ठीक है उत्तम पुरुस में कौन आएगा उत्तम पुरुस मतलब मैं हो गया और हम हो गये ठीक है उसके बाद दूसरे आते हैं मेरे दोस्त या को कोई खास लेना देना नहीं यानि अन्य पूरस ठीक है जो अन्य कौन हो गए जैसे वे वह ॥ ठीक है ये अन्य लोग हो गए ठीक है मेरी मतलब मेरा तो यहां पर नीजी हो स्वैयम कर लूँ गा मैं काम अपने आप कर लो गा तो अपने आप यह सब क्या है ने जवाचाक सरवं नाम सम symbols symbols इसको कह तो सम्स जाए जहां पर आप दूसरा वाला वाके पहले वाले से संब्क्रा और जहां तो सम्स प्रशन और पुह सारल तौरीका यह है क्योंकि वहाँ पर क्या क्यों कैसे ऐसे question मार के दिख जाएंगे और प्रश्ण पूछने वाले सब्द दिख जाएंगे तो अब पहीं जाने लेंगे अब निश्चे और अनिश्चे समझेगा निश्चे मतलब जैसे यह मेरी pen है यह मेरी किताब है वह मेरी है ठीक है तो कैसे आये ठीक है कोई कोई ऐसा सब्द हो गया तो यह क्या हो गया अनिश्चे जहां पर हमें पता नहीं चलता है कि कोई लनन नहीं है कि वहीं है कि 40 हो गया ठीक है clear हो गई बाते सरौ के बाते हो गई तो मैं यहां पर आपको सर्वनाम तक पढ़ा दू अभी देखी वीडियो लंबा हो जाएगा तो आप लोग को बोर लगने लगेगा इसलिए मैं इसका अगला पार्ट नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा इसके आगे हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे सर्वनाम हो गय विड़् को में अग्या नेक्स्ट पार्ट आपको मिल जाएगा कमेंट बाक्स में अगला पार्ट ऐ सब्वाड़ as a आएंगी जितने आप लोग के कमेंट्स आएंगे रिस्पॉंस आएगा अच्छा आएगा सेर वगर जादा करते रहेंगे तो उस अतनी जल्दी आपको सेकेंड पार्ट मिल जाएगा ठीक है वैसे कोसेस करेंगे कि जल्द से जल्द यानि एक दू दिन के अंदर ही आपको समस्कार जाहिंद